नमस्कार दोस्तों, bachelor Kitchen में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं थंबनेल देख ही लिए हैं कि हम ये बताने वाले हैं कि Coriander को कैसे रखें, एक वीक या थ्री फोर डेज़ तक आप रख सकते हैं। तो पहले हम Coriander को जो इस को Coriander को रखेंगे जिसका जड़ रहे और उसमें से जो भी टूटे फूटे या गले हुए पत्तियाँ रहेगा उनको हम निकालेंगे। एक एक करके इस तरह से हम इसको अलग कर लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने वीडियो में किया है। अब हमने ऑलमोस्ट सारे अच्छे अच्छे Coriander लीफ को निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, गिलास पानी ले लेंगे। गिलास पानी में लेके हम इसके इसकी जड़ों को हम उसमें रख देंगे। इससे क्या होगा कि जो Coriander है इसको थोड़ा एनर्जी मिलता रहेगा, तो ये हमारा दिन का दिन अच्छा ही रहेगा। ये आप कल भी देख सकते हैं इस तरह से ऐसा ही रहेगा, आज भी देख सकते हैं ऐसा रहेगा। तो ये रहा, देखिए आप किस तरह से है, एक घंटे के बाद ही देखिए इस तरह से है। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा, तो Plz like and subscribe आपका अपना channel bachelor Kitchen.